देश में कोरोना संक्रमन लगतार बढ़ता जा रहा है कोरोना के खिलाफ लड़ाई में डॉक्टर से लेकर पुलीस बलजुटा हुआ है अधिकारी अपने अपने स्तर पर लोगडाउन के नियमों का पालन कराने में लगे हैं रामपूर के जिलादिकारी अंजने कुमार भी जिले के लोगों से लोगडाउन के नियमों का पालन कराने के लिए अपील कर रहे हैं डियम अंजने कुमार जोरान लगजरी नोवा कार छोड़ कर बाजार का जायजा लेने निकल पड़े और वो भी साइकल पर लगातार दो घंटे साइकल चला कर उन्होंने लोगों से शोशल डिस्टेंसिंग और मास्क लगाने के पील की अब इन तस्वीरों को ही देख लीजिए खुच जिले के जिलादिकारी महदे अपनी सरकारी गारी को छोड़कर बाजारों में लगी भीड को देखने के लिए जायजा लेते नजर आ रहे हैं यहाँ पर जब डियम पहुँचे तो उनको साइकल पर देख कर लोग हिरान हो गए कुछ लोगों ने तो डियम सहाब को पहचाना भी नहीं डियम सहाब ने सभी दुकानदारों को सक्त लहजे में चेतावनी दी कि यदि शोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं हुआ तो फिर कानूनी कारवाय की जाएगी इसके साथ साथ डियम सहाब ने लोगों को मास्क भी दिये और कोरोना से बचने के लिए सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देशों का पालन करने का अधेश भी दिया आज साइकिल से बाजार में निकलने के कुछ उद्देश्य थे एक लिए है कि हम करोना के संक्रमण काल में भी धिये धिये जन्जीवन को सामानी करने की तरफ अग्रसार हो रहे है और दुकानों को खोल रहे है कुछ प्रथिबंध लगाए हुए है उसमें संबसे बड़ी ज़रूर सबसे बड़ी चीज़ यह कि इन सब का कारण एक ही है कि आप सुरक्षित रहे हम सुरक्षित और इसके लिए कुछ उपाय करने जरूरी बाजार में जो भीड़ बाजार हैं सकरे बाजार में वहां पे कुछ विवस्ताइब हैं उसके इसाब से हम पेरियर लगा हुआ तो बैरियर लगाने का उद्धेश यहा है कि किया पैदल खरीदारी करनी जाए और आपने वहान को पार्किंग अस्थल में डाल दें, और पार्किंग अस्थल हमने हैं हर जगह के. जहां पर आप वहान लेत दी जानी की परशे अनूमत भी होई है, वहां वहान बेतरतीम में खड़े करें. और cycle से आप फर्क नहीं जा सकते हैं, यह बताने का उद्धिश्य था, सबसे बड़ी बाद कि मास्क का सही इस्तेमाल करें या तो गमच्छा चेये पर बादे लेकिन जो गमच्छा आज इस्तेमाल किया उसको कल इस्तेमाल लगाए कल धुले को दे दे गमच्छा भी आपके पास कम से कम तीन होने चाहिए ताकि आप धुल के लगातार इस्तेमाल कर सकें कपड़े का मास्क लगाए कपड़े का मास्क बहुत महंगा भी नहीं है आप तीन या चार मास्क रह सकते हैं जो मास्क आज लगेगा वो कल नहीं लगेगा आज भूल जाएगा कल पूरे दिन धूप में सुखेगा और फिर परसों लगेगा इतनी के साथ से चेहरा अपना कवर करके रखना इतनी भी कठिन काम नहीं है जब मैं चेहरा अपना कवर करके वो भी न-n95 मास्स से अगर दो घंटे लगातार साइकल चला सकता हूं तो मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत मुश्किल काम है गर्मी में सबसे बड़ी बात है कि करोना हमारे जीमन में पहली बार आया हमारी आदतों के विपरीत है लेकिन हमें कुछ चीज़ें अपनी आदतों में शुमार करनी होगी आप सबसे अपील है कि आप सहयोग करें पुलिस प्रिशाशन के डर से भाग भाग करनी अफरा तफरी मचा कर आप लगातार हमाप पील कर रहे हैं अपने चेहरे को पुराकबर कर रहें लेकिन रुमाल से नहीं वे काले वाले मास से नहीं वो सुरक्षित नहीं है कपडे के मासस्य से गंचे जोनारु नहीं होगा तो हमारी मदद वीडियो आपको अच्छे लगी है तो लाइक जरूर कीजिए और अगर आप इस वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फेस्बुक के पेज को लाइक कीजिए और अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल न्यूस टैम्स 24 को सबस्क्राइब करना मत बुली